मैगी, pasta या macaroni हर किसी को खानी बहुत पसंद होती है और आज मैं बनाने वाली हूँ veg macaroni. Veg macaroni बनाने के लिए मैंने कुछ वेजिटेबल्स ली हैं, गाजर, शिमला मिर्च, मटर, प्याज, टमाटर, एक हरी मिर्च, सबको मैंने बारीक काट लिया है। अब एक पैन में पानी लेंगे और इसमें हम अपनी macaroni डालेंगे और इसमें हम macaroni को उबाल लेंगे। जब हम macaroni को उबालते हैं तो इसमें थोड़ा सा हम तेल डाल सकते हैं, लेकिन मैंने इसमें नहीं डाला क्योंकि जब मैं इसे छानूँगी तो मैं इसे ठंडे पानी से धो दूँगी। तो इससे क्या होगा कि हमारी macaroni जो है चिपकेगी नहीं आपस में। देखिए मेरी macaroni हो चुकी है। हम एक पैन में एक तेल लेंगे, तीन चम्मच तेल लिए हैं मैंने। और अब मैं इसमें डालूँगी जीरा, हरी मिर्च और प्याज। इसे अच्छे से भून लेंगे। और अब मैं इसमें डालूँगी गाजर, मटर। इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इन सब्जियों को ऐसे ही थोड़ी देर के लिए हिलाते हुए पकाएंगे। और अब डालेंगे लाल टमाटर, इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ऐसे मैश करते रहेंगे। और अब डालेंगे नमक ताकि टमाटर जो है जल्दी से पक जाए। और अब इन सब्जियों को थोड़ी देर कवर करके पकाएंगे। तो ऐसे सारी सब्जियों को हिला देंगे एक बार, बस थोड़ी देर के लिए और पकाएंगे। तो देखिए टमाटर जो है पक चुका है। और अब डालेंगे शिमला मिर्च। अब इसे मिक्स कर लेंगे। शिमला मिर्च मैंने पहले इसलिए नहीं डाली क्योंकि ये जल्दी पक जाती है, अगर बाद में डालते हैं तो कलर अच्छा आता है। अब डालेंगे हल्दी एक छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक छोटा चम्मच Garam masala powder. अब इन मसालों को अच्छे से सब्जियों में मिक्स कर लेंगे और थोड़ी देर के लिए सब्जियों के साथ ही इसे पकाएंगे। अब कवर करके थोड़ी देर सब्जियों के साथ मसालों को पका लेंगे। तो देखिए हमारे जो मसाले और सब्जियां पक चुकी हैं। अब हम इसमें अपनी बॉईल की हुई macaroni डालेंगे और इन्हें अच्छे से मिला लेंगे। अगर आपको टमाटो केचप पसंद है तो आप इसमें डाल सकते हैं, लेकिन मैं इसमें नहीं डालूँगी। थोड़ी देर के लिए इसे ऐसे पकाएंगे। तो चलिए देखते हैं। तो हमारी macaroni जो है बनकर तैयार हो चुकी है, देख सकते हैं आप। तो, तो चलिए अब हम इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी, लाइक करिए, शेयर करिए और सब्सक्राइब करना ना भूलिए।